फ्रेंड, गूगल ने Nearby Share फीचर्स को लॉन्च कर दिया। इस फीचर की मदद से आप अपने स्मार्टफोन से किसी दूसरे Android स्मार्टफोन में डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, वायरलेस तरीके से, without third party application install के बिना। जैसे किसी फोटो को, वीडियो को, ऑडियो को, जहाँ किसी बड़ी बिग फाइल को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं किसी दूसरे Android स्मार्टफोन में, तो ये आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। Nearby Share फीचर की ज़रूरत आपको तब पड़ेगी जब आप किसी दूसरे स्मार्टफोन में फ़ोटो को क्लिक करते हैं, जहाँ किसी वीडियो को बनाते हैं, तो बनाने के बाद आप बोलते हैं कि सर जो मैंने आपके स्मार्टफोन में फ़ोटो को क्लिक किया है, जहाँ वीडियो को बनाया है, तो वो मेरे स्मार्टफोन में ट्रांसफ़र कर दे। और ट्रांसफ़र करने की जब बात आती है तो वो सोचने लग जाता है कि जो ये वीडियो है, जो ऑडियो, इनका जो साइज़ है वो बहुत ही बड़ा हो जाता है। जो फ़ोटो की बात करें तो इनका जो साइज़ है वो दस एम बी से बीस एम बी तक चला जाता है। अगर वीडियो की बात करें तो ये एक जी बी से दो जी बी तक चला जाता है। तो इसी में वो कन्फ्यूज रहता है कि इतनी बड़ी फाइल को मैं जल्दी से कैसे ट्रांसफ़र करूं। और आप Nearby Share फीचर की मदद से किसी भी बड़ी से बड़ी फाइल को ट्रांसफ़र कर सकते हैं दूसरे स्मार्टफोन में बहुत ही तेज़ी से। सिक्योर है, ये गूगल का प्रोडक्ट है जो कि अभी अभी लॉन्च किया है। जैसे आपको पता है कि सभी जो चाइनीज़ एप्लीकेशन है वो अभी बैन हो चुकी हैं। तो कैसे आपने इसे इनेबल करना है अपने स्मार्टफोन में, कैसे इसका इस्तेमाल करना है, ट्रांसफ़र डाटा कैसे करना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊँगा। बस आपने इस वीडियो को पूरा जरूर वॉच करना है कि कहीं पर स्किप मत करना, क्योंकि अगर स्किप करोगे तो आप इसका जो पार्ट है जो मिस कर जाओगे, इंपॉर्टेंट पार्ट। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Tech Step पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा दें। जैसे हम न्यू वीडियो को अपलोड करेंगे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। करते हैं वीडियो को start. Let's start this video. Friend, आप कैसे पता कर सकते हैं कि हमारे स्मार्टफोन में Nearby Share फीचर ऑन है या ऑफ है? तो सबसे पहले आपने स्मार्टफोन में शटर को ओपन कर लेना है। कुछ स्मार्टफोन में ये ऊपर से नीचे की ओर स्लाइड करेंगे तो ओपन हो जाएगा, तो कुछ में नीचे से ऊपर की ओर स्लाइड करेंगे तो ओपन होगा। तो जहाँ पर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर मैं इसे लेफ्ट साइड में कर देता हूँ, जहाँ पर लिखा हुआ एडिट आइकन होगा, वहाँ उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर मैं आपको जो ऐप का आइकन दिखाने वाला हूँ, अगर आपके स्मार्टफोन में है, जहाँ पर शटर में है तो आपको ये ऑन है, अगर नहीं है तो वो मैं बता दूंगा कि आपने कैसे करना है। जहाँ पर मैंने स्क्रॉल डाउन ऊपर को किया, जहाँ पर आप देख सकते हो कि जो जहाँ पर लिखा है Nearby Share, ये ऐप का आइकन है, जहाँ पर मैं अभी आपको ड्रॉप कर कर बता देता हूँ। जहाँ पर आप देख सकते हो लिखा है Nearby Share, ये ऐप का आइकन है। और उसके बाद मैं डन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अगर आपके शटर में है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो आपने क्या करना है कि स्मार्टफोन की जो सेटिंग है उसे ओपन करना है। ओपन कर देने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन ऊपर को करना है, जहां पर लिखा होगा गूगल, उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हो लिखा है डिवाइस एंड शेयरिंग, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और जहां पर आपने फोर्थ नंबर पर लिखा है Nearby Share, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जहां पर आप देख सकते हो कि ये मेरे स्मार्टफोन में भी ऑफ है, तो इसे आपने ऑन कर लेना है। और उसके बाद आपने सब कुछ बैक कर देना है। और जब आप किसी भी फ़ोटोज़ को, वीडियो को, ऑडियो को या किसी भी बिग फाइल को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, वहाँ पर आपको उस फोल्डर में जाना होगा। अगर आप किसी फ़ोटो या वीडियो को करना है तो वो आपकी गैलरी से ही काम चल जाएगा। जहाँ पर हम, मैं अभी आपको बता देता हूँ, जहाँ पर मैं गैलरी के ऊपर क्लिक किया है और जहाँ पर जिसमें फ़ोटो को जहाँ वीडियो को आपने सेंड करना है उसे आपने ढूंढ लेना है। और उसके बाद और जहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने ढूंढ लिया है और जहाँ पर मैंने इस जो ये वीडियो इसे मैं करने वाला हूँ, जहाँ पर मैं अभी इसका साइज़ बता देता हूँ। ये है दो सौ तेरह एम बी की ये वीडियो है चौतालीस सेकंड की, और जो मैं आपको सेंड करके बताऊँगा। जहाँ पर आप मैं मैंने जैसे इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया तो जहाँ पर आपको सेंड की ऑप्शन मिल जाएगी, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पर आप देख सकते हो कि Nearby share ये आइकन आ रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अगर नहीं है तो ये आपको जहाँ पर आगे पीछे कर लेना है, ये आपको मिल जाएगी ऑप्शन। जहाँ पर मैंने जैसे इसके ऊपर क्लिक किया है तो क्लिक कर देने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। आ जाने के बाद जहाँ पर आप देख सकते हो लिखा है Nearby share, ठीक है। तो और उसके बाद आपने जहाँ पर इसे टर्न ऑन कर देना है। जिस स्मार्टफोन में आप करना चाहते हैं, मैं मेरे पास ये दो स्मार्टफोन है जहाँ पर आप देख सकते हो, ये एक है Redmi Note 8 और दूसरा है Realme 5 Pro। और जहाँ पर मैं Redmi Note 8 से Realme 5 Pro में डेटा को ट्रांसफ़र करूँगा। और जहाँ पर और उसके बाद आपने क्या करना है कि ये आपसे परमिशन मांगेगा कि जो आपकी वाईफाई है, लोकेशन है, ब्लूटूथ है, उसे आपने ओपन कर लेना है। और ऐसे ही आपने दूसरे स्मार्टफोन में भी करना है, जहाँ पर मैंने यहाँ और जहाँ पर आप देख सकते हो कि इस पर भी लिखा है Nearby share, इसके इसके ऑप्शन के ऊपर जैसे मैंने क्लिक किया तो ये मेरे स्मार्टफोन में पहले से ही ऑन है। और उसके बाद क्या करना है आपने इसे भी जैसे आपने उसे परमिशन दी है, जहाँ पर आप देख सकते हो कि ये बोल रहा है कि ब्लूटूथ लोकेशन और वाईफाई ये दोनों तीनों ऑन कर दीजिए, और ये मैंने तीनों को ऑन कर दिया है। और उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पर आप देख सकते हो। और जहाँ पर आप देख सकते हो कि Redmi Note 8 में आ रहा था किरण फ़ोन, जहाँ पर आप देख सकते हो कि जहाँ पर जो मेरे एक बेस्ट फ़ोन ये आ चुका है। और उसके बाद ये मैं Realme 5 Pro में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो इस स्मार्टफोन में जो एक्सेप्ट की ऑप्शन आ चुकी है और जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया है और जो ये जो मेरी वीडियो है वो ट्रांसफ़र हो रही है। ये आप देख सकते हो कि कितने फास्ट तरीके से जो ये वीडियो है वो ट्रांसफ़र हो रही है, जहाँ पर आप देख सकते हो। और ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है और आपको किसी भी दूसरी एप्लीकेशन जैसे मान लो कि एग्जेंडर हो गया, शेयरिट हो गया, ये सभी चाइनीज़ एप्लीकेशन है और ये चाइनीज़ एप्लीकेशन को भारत में बैन कर दिया गया है। तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो रही थी डेटा को ट्रांसफ़र करने से। और जहाँ पर आप देख सकते हो कि वो जो फाइल है वो जहाँ पर आ चुकी है। और ऐसे आप अपने स्मार्टफोन से किसी भी दूसरे स्मार्टफोन में डेटा को सेंड कर सकते हैं या ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी।